नमस्कार, मैं हूं दीपक मिश्रा, आप सभी लोगों का मेरे YouTube चैनल पे हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 22 दिसंबर है। आज हम एक ऐसे शख्सियत के बारे में चर्चा करेंगे। आपको मैं बताना चाहूँगा उस शख्सियत के बारे में, शायद आप लोग जानते भी होंगे, जिनके बारे में हम कितना भी चर्चा करें तो हमें एक अभिप्रेरणा मिलती है। जिस आज पूरे भारत, भारतीय शिक्षा व्यवस्था में सबसे ज़्यादा जो बच्चा कोचिंग लेता है वो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का लेता है। और आज इतने टेक्नोलॉजी है उसके बावजूद भी मैथ्स का कोचिंग लेकर के बच्चा मैथ्स सीखता है। लेकिन वो उस दौर में, ये घटना है 19वीं शताब्दी की, जब तकनीक उतना विकास नहीं था, हमारा इतना जो मॉडर्न डेवलपमेंट है आज की तरह उतना नहीं था। उस वक्त एक बच्चा खुद से मैथ्स पढ़ता है, खुद से बनाता है और मैथमेटिक्स का खिलाड़ी बन जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ श्रीनिवास रामानुजन अयंगर की। उनका जन्म आज ही के दिन यानी 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी ईस्वी को तमिलनाडु के इरोड में हुआ था। ये इरोड वहाँ का एक जगह है जो तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई से 400 किलोमीटर साउथ वेस्ट में पड़ता है। श्रीनिवास रामानुजन अयंगर का जन्म अठारह सौ सतासी में तो हुआ ही आज ही के दिन। उसके बाद जब वो प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा जो उनकी हुई वो गांव में ही हुई। और ऐसा कहा जाता है कि श्रीनिवास रामानुजन अयंगर पे जब मैं रिसर्च कर रहा था, थ्योरेटिकल रिसर्च, तो मुझे पता चला कि जब वो क्लास सिक्स्थ में हुआ करते थे तो टेंथ क्लास की मैथ्स बनाया करते थे, और एट्थ में हुआ करते थे तो इलेवन ट्वेल्थ क्लास की मैथ्स बनाया करते थे, और जब टेंथ पास किए तो ग्रेजुएशन लेवल का मैथ्स बनाया करते थे, जब वो ट्वेल्थ पास किए तो एमएससी लेवल का मैथ्स बनाया करते बनाया करते थे। इतना खतरनाक दिमाग मैथ्स में, इसीलिए उनको संख्याओं का संख्याओं, गणितज्ञों का गणितज्ञ कहा जाता है। इसीलिए श्रीनिवास रामानुजन अयंगर को संख्याओं का राजकुमार कहा जाता है, द मैजिशियन ऑफ नंबर्स। उन्होंने गणित के क्षेत्र में उल्लेखनीय उनका योगदान है, उनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। आज भी 135वीं जयंती है, हम उनको फिर से वंदनीय प्रणाम करते हैं। आइए थोड़ा सा उनके बारे में कुछ जानते हैं। श्रीनिवास रामानुजन अयंगर, अयंगर एक ब्राह्मण टाइटल, टाइटल है जो साउथ में आता है। खासकर तमिलनाडु ने तो हमेशा से एक अच्छे पर्सनालिटी दिया है, जैसे doctor Sarvepalli Radhakrishnan, he was also from Tamil Nadu. Doctor Abdul Pakir Zainul Abidin Abdul Kalam, he was also from Tamil Nadu, and Srinivasa Ramanujan Iyengar. खैर, हम अभी वर्तमान में इनकी चर्चा कर रहे हैं। श्रीनिवास रामानुजन अयंगर का जन्म आज ही के दिन यानी 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी ईस्वी को हुआ था। यह इनका बर्थ है।
<clears throat> जब वो पढ़ने जाते हैं कहाँ पे, जब वो पढ़ने जाते हैं आपके लंदन जाते हैं, उनको एक वहाँ से बुलावा आता है कि आप आ सकते हैं पढ़ने के लिए। तो जब वो कैलिफ कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी जाते हैं तो वहाँ पे जी एच हार्डी उनके प्रोफेसर हुआ करते हैं। तो जी एच हार्डी के स्टूडेंट भी हुआ करते हैं श्रीनिवास रामानुजन अयंगर, और शॉर्ट में इसको रामानुजन कहा जाता है। तो रामानुजन जी होते हैं कि वहाँ पे बीमार पड़ जाते हैं और वो अस्पताल में रहते हैं। तो जी एच हार्डी उनसे मिलने जाते हैं। तो जी एच हार्डी जब मिलने जाते हैं उनसे अस्पताल में, तो रास्ते में जी एच हार्डी जिस थोड़ा सा भीड़ भाड़ रहता है, यातायात की सुविधा नहीं रहती है, तो एक ये घटना लंदन की है और वहाँ पे एक देखते हैं एक नंबर प्लेट, और उस नंबर प्लेट पे जो नंबर रहता है वो one seven two and two nine, और ये इतना उनको ये नंबर उनके माइंड में थोड़ा सा जर्क करता है। और जैसे ही रामानुजन जी एच हार्डी उनसे मिलने आते हैं हॉस्पिटल, तो रामानुजन से पूछते हैं कि देखो रामानुजन, मेरे माइंड में एक नंबर चल रहा है, ये one seven two nine, one thousand seven hundred twenty nine, ये बहुत ही क्रिटिकल नंबर लगता है मुझे, काफ़ी ऑड लगता है मुझे, काफ़ी स्ट्रेंज लगता है। तो रामानुजन थोड़ा सा अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड का वहाँ पे बहुत ही अट्रैक्टिवली यूज़ करते हैं और कहते हैं, हार्डी सर ये जो नंबर है ये बहुत इंपेरेटिव नंबर है, बहुत ही मैथमेटिकली इसको हम डिफाइन ऐसे करेंगे। रामानुजन ने कहा कि ये दुनिया का एकमात्र ऐसा नंबर है जिसको किसी भी दो पॉजिटिव नंबर्स के क्यूबिकल टर्म्स में हम इसको डिफाइन कर सकते हैं। एक तो 10 और 9 के क्यूबिकल टर्म्स में और दूसरा 12 और 1 के क्यूबिकल टर्म्स में। आप देखिए, जैसे मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा, आप लोग एट्थ क्लास का सिलेबस है ये, एक तो 10 के फॉर्म प्लस 9 का क्यूब, 10 का क्यूब हो जाएगा 1000 और 9 का क्यूब हो जाएगा 729। इन दोनों को जब आप समअप करेंगे तो ये 1729 के इक्वल्स आएगा। और इसी प्रकार सिमिलरली 12 का क्यूब प्लस 1 का क्यूब, 12 का क्यूब होगा आपका 1728 और 1 का क्यूब 1, इन दोनों को भी आप प्लस करेंगे तो ये भी 1729 के इक्वल्स आएगा। इसीलिए इस नंबर को हमारे वर्ल्ड मैथमेटिक्स में क्या कहा गया है, श्रीनिवास यानी रामानुजन जी, Ramanujan Hardy number, Ramanujan Hardy, professor Hardy जो इनके गुरु थे, हार्डी नंबर। लेकिन हार्डी भी रामानुजन से बहुत कुछ सीखते थे। रामानुजन वाकई में एक विलक्षण प्रतिभा के धनी धनी व्यक्ति थे। जब वो फिर भारत वापस आते हैं, हाँ एक बात मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि उनको 1918 में सबसे पहली बार fellow of the Royal Society, fellow of the, एक मिनट सॉरी थोड़ा सा इंटरप्शन हो गया था, उनको fellow of the fellow of the Royal Society award मिला था, जो इंडिया के सबसे पहले मैथमेटिशियन थे जिनको ये अवार्ड मिला था, fellow of the Royal Society.
Fellow of the Royal Society, इनको ये अवार्ड मिला था 1918 में, 1918। ठीक है, ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तरफ से इनको मिला था 1918 में। फिर जब वो इंडिया आते हैं तो उन स्वस्थ कारणों से तो गुजर जाते हैं, लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि मैथमेटिक्स में उन्होंने काफ़ी, क्योंकि मैथमेटिक्स के काफ़ी सारे ब्रांचेज होते हैं, जैसे अलजेब्रा होते हैं, trigonometry, geometry, coordinate geometry, statistics, इसके बाद कैलकुलस, ये सब डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेज हैं मैथमेटिक्स के। तो खासकर रामानुजन जी ने नंबर थ्योरी पे ज़्यादा काम किया था। आज के डेट में भी अगर आप जब नंबर थ्योरी में कंटिन्यूड फ्रैक्शन हो गया आपका, उस पर उन्होंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया था, काफ़ी डीप रिसर्च किया था। उसके बाद उन्होंने अगर देखा जाए तो पार्सल थ्योरी पे काम किया था। जो पार्सल थ्योरी का कहाँ यूज़ होता है, खासकर कम्युनिकेशंस में, जैसे टेलीफोन, टेलीविज़न जो काम करता है वो पार्सल थ्योरी पे ही काम करता है। उनके मरने के बाद जब Srinivasa Ramanujan अयंगर का जब देहांत होता है 26 अप्रैल 1920 को, ये भी उनका जो देहांत होता है वो तमिलनाडु के कुंभकोणम नामक जगह जगह पे होता है। उनकी जो देहांत होती है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल 1920, 1920, 1920 ये कहाँ होता है उनका निधन? आ, ये उनका डेट, एज 32 इयर्स, 32 वर्ष की अवस्था में ये गुजर जाते हैं। बहुत ही अल्पायु जीवन जीते हैं ये। ये एज है, आयु है, ओनली 32 इयर्स में जीते हैं, ठीक है। और 2012 में 2012 से केंद्र सरकार ने डिसीजन लिया था। उस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे श्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, उन्होंने डिसीजन लिया कि Srinivasa Ramanujan अयंगर के 125वीं जयंती के वर्षगांठ पे कि हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाए जाने का, यानी नेशनल मैथमेटिक्स डे। तो आज पूरे भारतवर्ष में राष्ट्रीय गणित दिवस है। मैं हर विद्यार्थियों को और हर गणित के शिक्षकों को मैं राष्ट्रीय गणित दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। साथ ही साथ मैं आपको यह भी कहना चाहूँगा कि गणित एक ऐसा विषय है, गणित एक विज्ञान है। किस चीज़ का विज्ञान है? गणित गणनाओं का विज्ञान है। ओके, तो आप गणित कभी भी पढ़ते हैं, अगर आपको मैथमेटिक्स में जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना प्रैक्टिस करेंगे, आपका परफेक्शन उतना उभरेगा। मैथमेटिक्स को क्या है, कहते हैं सतत अभ्यास करने से विद्या स्थिर रहती है। आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे, आपके अंदर परफेक्शन उतना खिलेगा। तो चलिए हम इसी, इन्हीं सब तथ्यों के साथ आज फिर से पुनः श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं Srinivasa Ramanujan अयंगर जी को, और हम चाहते हैं कि भारत में और कोई रामानुजन जैसा और कोई बालक आए। नमस्कार।